जैसे जैसे ग्रहों की चाल बदलती है, ऐसे ऐसे हमारी राशि और कुंडली पर भी इसका असर पड़ता है। पूरे ब्रह्मांड में सभी ग्रह अपने निर्धारित व नियमित समय पर गोचर करते हैं। ग्रहों की चाल से हम कई बातों का पता लगा लेते हैं। इसकी जानकारी हमारी कुंडली और राशि में भी होती है। ग्रहों का पता लगाने के लिए ज्योतिष का सहारा भी लिया जाता है। आपको बता दें, बुध का 27 मई 2018 को शाम 8:31 पर vrishabh rashi में गोचर हो रहा है, यानी कि प्रवेश हो रहा है। इस राशि में बुध 10 जून तक रहने वाले हैं। इस परिवर्तन पर किस किस राशि पर क्या असर पड़ेगा, इसके लिए नुकसान होगा, किसके लिए फायदा होगा, हालांकि इससे हमारे जीवन पर असर तो पड़ता ही है। वैदिक ज्योतिष की माने तो नवग्रहों में बुध को युवराज ग्रह के रूप में देखा जाता है। जैसे हर गोचर की तरह इसका भी सभी राशियों पर खास प्रभाव रहेगा। चलिए आज हम आपको बताते हैं इस गोचर का आपकी राशि पर क्या प्रभाव पड़ता है। आपको बता दें, मेष राशि के जातकों के लिए यह ग्रह का बदलाव मेष राशि वालों के लिए काफी शुभ होने वाला है। इससे आपकी जिंदगी में काफी कुछ परिवर्तन आने के योग बन रहे हैं। बुध आपकी राशि से दूसरे भाव में प्रवेश करेगा। जब भी ऐसा होता है तो इससे जातक की वाणी में काफी सुधार आता है, लेकिन कभी-कभी कड़वा बोलने से यह आपकी छवि को नुकसान पहुंचा सकता है। अपने घर में आपको भाई बहन का सहयोग मिलेगा। काफ़ी खुशियां भी आपको मिलने के योग नजर आ रहे हैं। अगर आप कोई नया काम शुरू करने के बारे में सोच रहे हैं तो यह समय आपके लिए एकदम उपयुक्त होगा। उस काम में आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। vrishabh rashi, बुध आपकी राशि में ही गोचर कर रहा है। ग्रह के इस गोचर से आप अपनी वाणी के जरिए लोगों को खुश कर देंगी। मेहनत आपकी इन दिनों रंग लाएगी। आपका घर खुशियों से भरा हुआ दिखेगा। व्यवहार में उदारता, कोमलता और सौम्यता देखने को मिलेगी। दाम्पत्य जीवन आपका सुखमय होगा। जो बच्चे पढ़ाई लिखाई कर रहे हैं उनको फायदा होगा। आप बाजार से जाकर नए वस्त्र और आभूषण खरीद सकते हैं। मिथुन राशि, मिथुन राशि वालों के लिए बुध का गोचर बहुत लाभदायी रहने वाला है। इनको विशेष प्रकार के फायदे होने वाले हैं। इस परिवर्तन से आपको स्वास्थ्य पर पूरा ध्यान देना होगा। खाने पीने पर जरूर ध्यान दें। इससे आपको विदेश की यात्रा पर जाने के अवसर भी मिल सकते हैं। इन दिनों आप अपने बच्चों को लेकर चिंतित रहते हुए नजर आएंगे और यह चिंता आपको मानसिक तनाव में डाल सकती है। आपको अपने खर्चों पर थोड़ा सा ध्यान देना होगा। संतान सुख की प्राप्ति हो सकती है। घर में सब आपके मस्त रहेंगे। कर्क राशि, कर्क राशि वालों के लिए पारिवारिक मामलों में अपार खुशियां मिलने के योग बनते नजर आ रहे हैं। आर्थिक उन्नति भी आपकी किस्मत में अब लिखी दिख रही है। आपके प्रेम संबंध मधुर होंगे। जो काम आपका लंबे समय से रुका हुआ है वो जरूर पूरा होगा। घर में सब आपकी तारीफ करेंगे। बड़े लोगों से प्यार करें तो आपके लिए बेहतर होगा। आप अपने यारों दोस्तों के साथ कहीं भी घूमने जा सकते हैं। यदि इन दिनों आप किसी गाय की सेवा करें तो ये आपके लिए एक रामबाण इलाज होगा। गाय की सेवा करने से आपके सभी कलेश दूर हो जाएंगे, सभी कष्टों से आपको मुक्ति मिलेगी। आप रोजाना सुबह उठकर एक गाय को लोई यानी कि आटे से बना हुआ एक बड़ा सा लड्डू गाय को खिला दें। इसको खिलाने के बाद गौ माता के चरण स्पर्श करें। स्पर्श करने के बाद आपको गौ माता आशीर्वाद प्रदान करेंगी। सिंह राशि, बुध आपकी राशि के 10वें भाव में गोचर कर रहा है, जिसके चलते आपको आर्थिक लाभ के अलावा बौद्धिक लाभ भी हो सकता है। दफ्तर में आपके अधिकारी से आपके संबंध अच्छे हो सकते हैं। आपके घर में शांतिपूर्ण वातावरण बना रहेगा। यदि आप इन दिनों दान पुण्य करते हैं तो आपको शांति मिलेगी। आप इन दिनों कोई भी दान पुण्य कर सकते हैं। बड़े बुजुर्गों के लिए आप अपना कोई भी दान करें या गरीब लोगों के लिए यानी कि सड़क पर चलते हुए लोगों के लिए भी आप अगर दान करेंगे, रिक्शा वाले ऑटो वालों के लिए आप अगर कुछ दान पुण्य में देते हैं तो ये आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगा। ये दिन दान करने के लिहाज से आपके जीवन में बदलाव लेकर आ सकता है। ऐसा करते समय आप बुध ग्रह के बीज मंत्र का जाप कर सकते हैं तो आपको विशेष लाभ होगा। कन्या राशि, बुध का vrishabh rashi में गोचर होना आपके लिए बेहद शुभ होने जा रहा है। किस्मत का दरवाजा आपके लिए खुलने वाला है। घर में पैसों का भंडार रहेगा। शांति भी आपके घर में दस्तक देगी। समाज में आपका मान सम्मान बढ़ेगा। ऑफिस में आपकी अलग पहचान मेहनती व्यक्ति के तौर पर होगी, जिसके चलते आपका बॉस आपसे खुश हो सकता है और खुशी में आपका प्रमोशन या कोई अन्य लाभ आपको हो सकता है। आय में आपकी वृद्धि हो सकती है। आपकी सैलरी भी बढ़ सकती है। बुधवार के दिन कनिष्ठ उंगली में पन्ना धारण करें। इसको धारण करने से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा।
तुला राशि, इस राशि के लिए बुध 8वें भाग में गोचर कर रहा है, जिसके चलते इनको थोड़ी परेशानी हो सकती है। ऑफिस में थोड़ी अनबन हो सकती है। आप इन दिनों कहीं यात्रा पर भी जा सकते हैं। अपनी वाणी पर संयम रखें। जो आपकी बोली है उस पर थोड़ा सा लहजे के साथ किसी से पेश आएं, वरना आपको दिक्कत हो सकती है। कोर्ट कचहरी के चक्कर में आप ना पड़ें तो आपके लिए बेहतर होगा। शांति से रहेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। आप अपना जीवन बड़े अच्छे से व्यतीत कर सकते हैं। शांति आपके जीवन में भी एक रूप रंग के रूप में आकर गुजरेगी। विष्णु सहस्त्रनाम स्रोत का जाप करें। आपकी कृपा, भगवान की कृपा आपके ऊपर सदा सदा के लिए बनी रहेगी। वृश्चिक राशि, यह गोचर आपकी शादीशुदा जिंदगी में कुछ कड़वाहट पैदा कर सकता है, जिसके चलते आप परेशान रहेंगे, लेकिन आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। करियर के लिहाज से भी आपको समस्या का सामना करना पड़ेगा। सेहत को लेकर परेशान हो सकते हैं। थोड़ी सी चिंता भी आपके सामने आ सकती है। साझेदारी में व्यवसाय कर रही हैं तो आपको लाभ होगा। किसी भी प्रकार की चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। यदि आपका कोई साझेदार है तो वो आपके जीवन में तमाम तरह की खुशियां भर देगा, इसलिए आपको उससे सतर्क रहने की कोई आवश्यकता नहीं है। बुधवार के दिन हरे कपड़े एवं हरी सब्जियां किसी को दान में दें। ऐसा करने से आपके सारे कलेश दूर हो जाएंगे और जीवन में आप धन धान और खुशियों से भरा जीवन व्यतीत कर सकेंगे। आपके घर में मां लक्ष्मी का आगमन होगा। कुबेर का खजाना खुद आपके घर की तिजोरी में आकर बैठेगा। मां लक्ष्मी आपके द्वार पर स्वयं चलकर आएंगी। मां लक्ष्मी का आप स्वागत करें और इन दिनों आपके जीवन में इतनी सारी खुशियां आएंगी कि आप उनको संभाल नहीं पाओगे। धनु राशि, बुध आपकी राशि के छठे भाव में प्रवेश करेगा, जिसके चलते आपको अपने पार्टनर से थोड़ी परेशानी हो सकती है। आप उनके सेहत का विशेष ध्यान रखें, अधिक खर्च पर ध्यान रखें, वरना आगे चलकर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। आपका जो कार्यक्षेत्र है आप उसमें अच्छा प्रदर्शन करेंगे। ऑफिस में आपके अधिकारीगण आपसे काफ़ी खुश रहेंगे। इन दिनों आपके प्रमोशन की संभावना बन रही है। बुधवार के दिन किन्नरों का आशीर्वाद जरूर लें, यह आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकता है।
मकर राशि, बुध आपकी राशि के पांचवें भाव में प्रवेश कर रहा है, जिससे छात्रों के लिए यह वरदान साबित होगा। विशेष फायदा होने के प्रबल योग बनते नजर आ रहे हैं। इससे आपके ज्ञान में वृद्धि होगी। उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए आप दूसरे स्थान पर जा सकते हैं, कहीं विदेश भी आप जा सकते हैं। आपका प्रेम जीवन काफी रोमांटिक रहेगा। पत्नी से आपके विशेष सहयोग मिलेगा। आपको अपनी प्यार भरी पत्नी से प्यार करने का एक मौका मिलेगा। विष्णु सहस्त्रनाम स्रोत का आप जाप कर सकते हैं। कुंभ राशि, कुंभ राशि वालों के लिए यह गोचर यानी कि प्रवेश आपके लिए काफी लाभ में रहने वाला है। पद और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। आपके सारे दुश्मन और शत्रु परास्त हो जाएंगे। संतान की ओर से आपको सुखद समाचार मिल सकता है। जो विद्यार्थियों की नौकरी की तैयारी कर रहे हैं उनकी परीक्षा में सफलता उनको मिल सकती है। आपको कहीं से अचानक लाभ हो सकता है। गोचर के दौरान वाहन चलाते समय सावधानी बरतें, वरना दुर्घटना भी हो सकती है। अपनी मां की सेहत का आपको विशेष ख्याल रखना होगा। मीन राशि, आपको बता दें बुध आपकी राशि के दूसरे भाव में गोचर कर रहा है। आपके निजी संबंधों में सुधार देखने को मिलेगा। आर्थिक दृष्टि से देखा जाए तो गोचर का प्रभाव अनुकूल है। वैवाहिक जीवन में आपको सुख प्राप्त होगा। प्रवेश के दौरान आप किसी यात्रा पर भी जा सकते हैं। घर में लोगों से बहुत प्यार मिलेगा। गाय को गुड़ एवं गेहूं खिलाएं, आपको जीवन में तरक्की मिलेगी और विशेष फायदा होगा। next9spiritual से आकाश की रिपोर्ट।